जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल राज। आज हम बात करेंगे समान जानकारी यानी जीके और जीएस के क्वेश्चन हम लेकर आपको 25 क्वेश्चन आए हैं, जिसमें आपके जो क्वेश्चन CRPF, BSF, ITBP, SSB और CISF के एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो फ्रेंड, मैं आपसे पहले ही बता चुका हूं, जो मैं क्वेश्चन लेकर आता हूं, अगर आप फिजिकल्स और रिटर्न दोनों की तैयारी में लग चुके हैं तो आपको जॉब जरूर मिल जाएगा अगर आप फौज की तैयारी करते हैं तो। चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करते हैं। आपसे मुझे एक रिक्वेस्ट है, मैं भारतीय होने के नाते यही रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक जय हिंद जरूर लिखें। आइए इस वीडियो को पूरी अच्छी तरह से समझें और जानें और एक कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू से करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप जो भी इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपको पता है तो जैसे एक नंबर आपको पता है तो एक का right answer A B C या डी जो भी है आपको कमेंट करके बताना है। इससे क्या होगा कि आपकी जो क्वेश्चन की जो एक्यूरेसी होगी वो आपको पर डे बढ़ती ही जाएगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार भारतीय सेना के प्रमुख कौन थे? ठीक है, ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Manoj Mukund ji ने आपके जनवरी के 2020 तक के आपके भारतीय सेना के प्रमुख थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है, परिवर्तन वक्र को डैश के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्पादन संभाव वक्र, उत्पादन संभावना वक्र। Option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारे, सभी जीवों के पोषण की प्रक्रिया में पहले चरण के दौरान ग्लूकोज के छह कार्बन अणुओं में से विखंडन हुए तीन कार्बन अणुओं को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए बी सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा पांचवा नंबर, किस अमेरिकी राष्ट्रपति को नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? ऑप्शन ए बी सी या डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Barack Obama. Option C is right answer. Next और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी पत्नी डैश की याद में ताजमहल बनवाया था। मतलब मुगल बादशाह ने अपनी पत्नी की याद में ताजमहल बनाया था, पत्नी का नाम क्या था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपके बहुत बार पूछे भी गए हैं क्वेश्चन ये। इसका राइट आंसर हो जाएगा मुमताज। मुगल बादशाह के जो थे शाहजहां, उनकी पत्नी का नाम तो क्या था? मुमताज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा आइए आठवें नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस खिलाड़ी के सम्मान में प्रतिवर्ष 29 अगस्त को भारतीय भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, major Dhyanchand Singh के अवसर पर आपको 29 अगस्त को भारतीय खेल दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना होगा कि भारतीय राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है, तो 29 अगस्त को मनाया जाता है। किसके याद में? मेजर ध्यानचंद के। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा 9 नंबर, रंगोली बिहू असम के प्रमुख त्योहारों में से एक है जिसमें डैश के महीने में मनाया जाता है। जो आपको ये त्यौहार है रंगोली बिहू, ये किस महीने में मनाया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट अगर आपको पता है तो। चलिए इसका राइट आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर बी, ये अप्रैल महीने में इसको मनाया जाता है। आपको ये जल्द। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा है, माई एक्सपेरिमेंट विथ टूथ पुस्तक के किसने लिखी है? ठीक है, पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। प्लीज फास्ट कमेंट अगर आपको आंसर पता है तो, आपके पास कुछ समय है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, M K Gandhi. ठीक है, option C number is right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा है, 1576 में मावेर के किस राज, किस राजपूत शासक ने हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा और फिर अपने घोड़े चेतन पर मैदान छोड़कर भाग गया? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट अगर आपका आंसर पता है तो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराणा प्रताप ये आपको युद्ध छोड़कर भाग चुके थे अपने घोड़े चेतन के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा बारह नंबर, डैश, ठीक है, का अर्थ वह धन है जो पहले की व्यय किया जा चुका है और जिसे पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो कौन सा धन है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट क्या हो जाएगा? निम्न लागत। जो हमारी किसी भी वस्तु में जो निम्न लागत होती है वो हम आपको पूंजी लगा देते हैं तो वो आपको प्राप्त नहीं होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा तेरह नंबर, ठीक है, किस विकल्प का चयन करें जो क्रिकेट टीम के कप्तान और विश्व कप जीत के वर्ष का सही ढंग से मिलान करता है? ठीक है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। वो कप्तान भी थे और विश्व कप जीते भी थे, किस वर्ष ये भी आपको बताना है। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Kapil Dev आपको उन्नीस सौ तिरासी में कप्तान थे और जीते थे आपको उन्नीस सौ तिरासी में। इसका C is right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन नंबर चौदह नंबर है, भारत के प्रमुख जैव विविधता वाले स्थान कौन सा है? कौन से है या है, कोई दिक्कत नहीं है। ऑप्शन ए पश्चिमी घाटी, ऑप्शन बी उत्तर पूर्व भारत और ऑप्शन सी सुंदरलैंड। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी एक दो तीन, आपको ये तीनों आपको ये जैविक विविधता वाले स्थान है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम पंद्रह नंबर की ओर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत शैली में से एक प्रसिद्ध तबला वादक नहीं है? ठीक है, क्या है? तबला वादक नहीं है पूछ रहा है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अहम, Amjad Ali, Amjad Ali, option D is right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अर्धभूमि पर रामसर संधि भारत में किस वर्ष लागू की थी? ऑप्शन ए, बी, सी या डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बिरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इस आंसर हम आपको नहीं बताएंगे इस क्वेश्चन को, इसको आपको कमेंट करके बताना होगा कि सत्रह का राइट आंसर क्या होगा। इसलिए कि भारत छोड़ो आंदोलन बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछा गया होगा। अगर इतनी छोटी-छोटी आपको आप क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो आपको और ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और ज़्यादा आपको परिश्रम करना होगा, तब जाकर आपका रिजल्ट होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आपको कमेंट में लिखकर बताना होगा राइट ही answer, option A, B, C या डी, जो भी है प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर की ओर चलते हैं। वर्तमान सरकार द्वारा शुरू की गई निम्नलिखित में से कौन सी योजना उद्देश्य से संतुलित है? ठीक है, मतलब दोनों बराबर है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर से चलने से पहले आपको ये पूरी ध्यान से आप क्वेश्चन पढ़ ले, उसका राइट आंसर हम बताते हैं आपको। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सुमन योजना, यानी गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क दवा देना, ये सुमन योजना के अंतर्गत ये आता है। जो आपको जितनी भी गर्भवती महिला है भारत की, वो आपको निःशुल्क दवा आपको इससे वितरण किया जाएगा सुमन योजना के अंतर्गत। ये बात आपको जानना अनिवार्य है। चलिए अब आगे की ओर चलते हैं। आगे हम आएंगे उन्नीस नंबर की ओर। जो उन्नीस नंबर हमारा है क्वेश्चन, आदिवासी त्योहार भा भगता पर्व जो वसंत और गर्मी की अवसर के बीच मनाया जाता है, डैश राज्य में आरंभ हुआ था। मतलब किस राज्य में आरंभ हुआ था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Jharkhand. Option D is right answer. Jharkhand में ये आपको ये आरंभ हुआ था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन छोड़ते हैं। ये भी आपका क्वेश्चन बहुत ही इजी है, अगर आपने नाइन्थ टेंथ से ही पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन आपको मिलता होगा। उस बल का नाम क्या है जिसे पृथ्वी सब वस्तु को अपनी ओर खींचती है? इसको आपको कमेंट करके ही बताना होगा कि राइट आंसर क्या है। ठीक है, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ये क्वेश्चन आप गलत ना करें और इसका राइट आंसर ही कमेंट सेक्शन में बताएं, बीस का राइट आंसर ही बताएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा इक्कीस नंबर की ओर आते हैं। इक्कीस नंबर हमारा आंसर क्या कर रहा है इसके बारे में हम जान लेते हैं।
मानव शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग रक्त द्वारा शरीर के शेष भागों में लाई गई कार्बन डाइऑक्साइड का निरीक्षण करती है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। प्लीज इसका कमेंट करें जल्दी से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयु वायु कोष्टिका। Option B is right answer. Next question की ओर चलते हैं। बाईस नंबर, भारत के संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति का अध्यक्ष पूछ रहा है, ध्यान से। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। Please fast comment. इसका राइट हो जाएगा B R Ambedkar. Option B is right answer. प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? B R Ambedkar. Next और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन है, भारत के प्रमुख न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही इजी है, आपको कमेंट करके ही बताना पड़ेगा। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है भारत के? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तेईस लिखकर इसका राइट आंसर जरूर लिखे, क्या होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी भिन्न खेलों में सॉरी खेलों के कोच के बीच सर्वश्रेष्ठ कोच को दिया जाने वाला पुरस्कार निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? जो कोच को पुरस्कार दिया जाता है वो किस नाम से वो पुरस्कार को जाना जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्रोणाचार्य पुरस्कार से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, हम पच्चीस नंबर की ओर ये क्वेश्चन को हम बताएंगे आपको। गुजरात की सीमा किस पड़ोसी देश के साथ लगती है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात की जो सीमा सटती है वो आपको पाकिस्तान से सटती है। Option A is right answer. तो फ्रेंड आपको ये सारा क्वेश्चन मैं आपको करा दिया, पच्चीस क्वेश्चन। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो और आपका सिलेक्शन पक्का हो, कहीं नहीं रुके, आपका सिलेक्शन पक्का हो। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों।